नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। यह BA Part-III के पेपर फर्स्ट की यूट्यूब क्लास है। हम लोग प्रथम प्रश्न पत्र प्रतिनिधि पाश्चात्य राजनीतिक विचारक का अध्ययन कर रहे हैं और जो विचारक या जो टॉपिक हमारा चल रहा है वह है कार्ल मार्क्स। और कार्ल मार्क्स के अंतर्गत आज हम कार्ल मार्क्स की राज्य और शासन संबंधी विचारधारा का अध्ययन इस वीडियो के अंतर्गत, इस व्याख्यान के अंतर्गत करेंगे। राज्य और शासन संबंधी कार्ल मार्क्स की विचारधारा। राज्य और शासन के संबंध में मार्क्स के द्वारा अपनी विचारधारा का विस्तार से प्रतिपादन किया गया है। राज्य और शासन के संबंध में कार्ल मार्क्स ने विस्तार के साथ अपनी विचारधारा का प्रतिपादन किया है और इस संबंध में उसकी विचारधारा का अध्ययन हम निम्न प्रकार से कर सकते हैं। जो पहली बात है वह है राज्य की उत्पत्ति का कारण वर्ग विभेद। कार्ल मार्क्स ने राज्य की उत्पत्ति का कारण वर्ग विभेद माना है, वह किस प्रकार है आगे हम देखते हैं। राज्य के संबंध में मार्क्स की विचार विचारधारा सामान्य मत के सर्वथा विपरीत है। जो सामान्य मत प्रचलित है राज्य के संबंध में उसके सर्वथा विपरीत है। प्लेटो, अरस्तु और अन्य विचारकों का मत है कि राज्य एक ऐसी स्वाभाविक और नैतिक संस्था है जो मानव जीवन के साथ ही जुड़ी हुई है, लेकिन मार्क्स राज्य को एक वर्गीय संस्था मानता है, न कि स्वाभाविक और नैतिक संस्था। आदिम साम्यवादी अवस्था में आदिम साम्यवादी अवस्था में जो इतिहास के विकास की जो छह अवस्थाएं बताई हैं कार्ल मार्क्स ने, उसमें प्रथम अवस्था का नाम है आदिम साम्यवादी अवस्था। समाज के सदस्यों के बीच किसी भी प्रकार का कोई हित संघर्ष नहीं था, इसलिए संपूर्ण समाज मिलकर अपने मामलों का प्रबंध स्वयं कर लेता था और राज्य का कोई भी अस्तित्व नहीं था। तो जो आदिम साम्यवादी अवस्था है उसमें चूंकि किसी भी प्रकार के वर्ग नहीं थे और नहीं किसी भी प्रकार का हित संघर्ष उस अवस्था में था, सभी लोग अपने मामलों का स्वयं ही प्रबंध कर लिया करते थे और राज्य का उस समय कोई भी अस्तित्व नहीं था। लेकिन दास युग में स्थिति बदल गई। इस युग में स्वामियों के हाथ में भूमि, संपत्ति और उत्पादन के समस्त साधन थे और ये दासों का शोषण करते थे। स्वामी वर्ग के सदस्यों की संख्या बहुत कम थी और बहुसंख्यक समाज के विरुद्ध अपनी स्थिति बनाए रखने के लिए उन्हें शक्ति का आश्रय लेना पड़ा। इनके द्वारा सेना, पुलिस, न्यायालय और कारागार आदि की व्यवस्था की गई। इन संस्थाओं पर उन लोगों का अधिकार था जो शोषक वर्ग के समर्थक थे।
यहीं से राज्य संस्था राज्य संस्था का सूत्रपात हुआ। इस प्रकार राज्य संस्था का निर्माण एक वर्ग का दूसरे वर्गों पर आधिपत्य और नियंत्रण रखने के लिए किया गया है। तो ये बात स्पष्ट हो गई कि राज्य की स्थापना दास युग से प्रारंभ होती है ताकि शोषक वर्ग शोषित वर्ग पर नियंत्रण स्थापित कर सके। दूसरी बात है, राज्य और शासन शोषण के यंत्र है। कार्ल मार्क्स ने राज्य और शासन को शोषण के यंत्र के रूप में माना है। राज्य का उदय वर्ग विभेद के कारण हुआ, अभी हमने वो ऊपर देखा, और राज्य संस्था सदैव ही शोषक वर्ग के सहायक के रूप में कार्य करती रही है। सामंती युग में राज्य की शक्ति और साधनों पर सामंतों का अधिकार होता था और इस अधिकार के माध्यम से वे बहुसंख्यक कृषक जनता का शोषण एवं उत्पीड़न किया करते थे। पूंजीवादी युग में राज्य संस्था पर पूंजीपति वर्ग का आधिपत्य है और पूंजीपति वर्ग राज्य संस्था की सहायता से श्रमिक वर्ग का शोषण करता है। ठीक है, तो पहले तो राज्य पर सामंती युग में सामंतों का अधिकार था और पूंजीवादी युग में पूंजीपतियों का अधिकार है। मार्क्स के अनुसार यह बात प्राचीन काल के निरंकुश राज्यों के समान ही वर्तमान काल के तथाकथित लोकतंत्रीय राज्यों के संबंध में भी सत्य है। इन राज्यों में लोकतंत्र केवल दिखावे की ही वस्तु होती है और राज्य की वास्तविक शक्ति पूंजीपति वर्ग एवं उसके समर्थक लोगों के हाथ में होती है। मार्क्स और एंजल्स के अनुसार राज्य एक पक्षपात रहित संस्था नहीं है जिसका उद्देश्य सब वर्गों और शक्तियों के हितों की रक्षा करना हो, वरन राज्य क्या है, एक ऐसी वर्गीय संस्था है जिसका उद्देश्य शोषक वर्ग के हितों की रक्षा करना और उसे शोषित वर्ग के अधिकाधिक शोषण की और प्रवृत्त करना है। मार्क्स कहते हैं राज्य केवल एक यंत्र है जिसकी सहायता से एक वर्ग दूसरे वर्ग का शोषण करता है। एंजल्स ने भी कहा है राज्य अपने सभी रूपों में एकमात्र शासक वर्ग की संस्था रही है और प्रत्येक अवस्था में इसने दलित या शोषित वर्ग को दबाए रखने का ही कार्य किया है। तो इस प्रकार कार्ल मार्क्स और एंजल्स ने राज्य और शासन को शोषित वर्गों के शोषण का एक यंत्र के रूप में परिभाषित किया है। तीसरी बात है अंतरिम काल में सर्वहारा वर्ग का अधिनायक तंत्र की जो कार्ल मार्क्स बात करते हैं पूंजीवाद के अंत के बाद, मार्क्स राज्य को अनावश्यक कहकर उसके विलीनीकरण में तो विश्वास करते हैं, विलीनीकरण अर्थात उसकी समाप्त हो जाने की कल्पना तो करते हैं, लेकिन इसके साथ वह यह मानता है कि साम्यवादी क्रांति के प्रथम चरण में ही राज्य का अंत संभव नहीं है और नहीं वांछनीय है। पूंजीवाद के अंत के बाद भी राज्य कुछ समय तक अस्तित्व में रहेगा और इस काल में सर्वहारा वर्ग का अधिनायकवाद स्थापित होगा।
इस काल में राज्य की शक्ति का प्रयोग सर्वहारा वर्ग के द्वारा पूंजीपतियों के प्रतिरोध को कुचलने और पूंजीवाद के अवशेषों को समाप्त करने के लिए किया जाएगा। कार्ल मार्क्स कहते हैं कि ऐसा नहीं है कि पूंजीवाद के अंत के साथ ही राज्य समाप्त हो जाता है। पूंजीवाद के अंत के बाद जो सर्वहारा वर, वर्ग का अधिनायकवाद की अवस्था आएगी उसमें भी राज्य बना रहेगा और इस राज्य की शक्ति का प्रयोग सर्वहारा वर्ग द्वारा जो पूंजीपतियों द्वारा प्रतिरोध किया जाएगा उसको कुचलने के लिए और पूंजीवाद के अवशेषों को समाप्त करने के लिए राज्य शक्ति का प्रयोग किया जाएगा। मार्क्स ने साम्यवादी घोषणा पत्र में कहा है कि अंतरिम काल में सर्वहारा वर्ग की अधिनायकवादी सरकार द्वारा वैयक्तिक संपत्ति के उन्मूलन, पैतृक अधिकारों की समाप्ति, यातायात तथा संवाद वाहन के साधनों का राष्ट्रीयकरण, बच्चों की अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा, उत्पादन के साधनों का राष्ट्रीयकरण तथा पूंजीपतियों की जमा पूंजी को समाप्त करने के कठोर कदम उठाए जाएँगे। ठीक है, तो अंतरिम काल जो है, अंतरिम काल इसलिए कहा गया है कि सर्वहारा वर्ग का अधिनायकवाद जो है एक अस्थायी अवस्था है, अंतिम अवस्था जो है वो है साम्यवादी अवस्था जिसकी प्राप्ति कार्ल मार्क्स करना चाहता है, इसलिए इस अवस्था को अंतरिम या अस्थायी कहा गया है। तो सर्वहारा वर्ग की जो अधिनायकवादी सरकार होगी वह क्या करेगी? वैयक्तिक संपत्ति का उन्मूलन, पैतृक अधिकारों की समाप्ति, यातायात तथा संवाद वाहन के साधनों का राष्ट्रीयकरण, बच्चों की अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा, उत्पादन के साधनों का राष्ट्रीयकरण और पूंजीपतियों की जमा पूंजी को समाप्त करने के कार्य। मार्क्स इस सर्वहारा वर्ग के अधिनायकवाद को ही वास्तविक लोकतंत्र मानता है। मार्क्स के शब्दों में अब तक की सभी राज व्यवस्थाएँ, शासन व्यवस्थाएँ अल्पसंख्यकों की अथवा अल्पसंख्यकों के हितों के लिए विद्यमान रही हैं। अल्पसंख्यक यानी जो शोषक वर्ग है। सर्वहारा वर्ग का अधिनायकवाद भारी बहुसंख्या की जागृत तथा स्वतंत्र अवस्था है और ये बाहरी बहुसंख्या के हितों के लिए है। इसके विपरीत जो सर्वहारा वर्ग का अधिनायकवादी राज्य है वह बहुसंख्यक लोगों के हितों की रक्षा के लिए अस्तित्व में रहता है। चौथी बात है राज्यहीन व वर्गविहीन समाज की स्थापना का आदर्श। साम्यवादी राज्य का अस्तित्व वर्ग संघर्ष के कारण मानते हैं। जो साम्यवादी लोग हैं यानी कार्ल मार्क्स जो है राज्य का अस्तित्व किस लिए मानता है? वर्ग संघर्ष के कारण। और उनके अनुसार राज्य एक स्थायी संस्था नहीं है। अतः उसका विचार है कि सर्वहारा वर्ग के अधिनायक अधिनायकवाद के बाद जब विरोधी वर्गों का अंत हो जाएगा तो राज्य की सत्ता का भी अंत हो जाएगा और राज्यहीन व वर्गविहीन समाज की स्थापना के बाद से ही वास्तविक साम्यवादी समाज का प्रारंभ होगा। तो कार्ल मार्क्स अपने सामने क्या आदर्श रखते हैं? राज्यहीन और वर्गहीन समाज की स्थापना का आदर्श, क्योंकि जब साम्यवादी क्रांति के बाद समाज में कोई वर्ग ही नहीं होगा तो वर्ग नहीं होगा तो राज्य की आवश्यकता भी नहीं रहेगी, राज्य स्वतः ही विलीन हो जाएगा, विलुप्त हो जाएगा।
मार्क्स के शब्दों में पुराने बुर्जुआ समाज यानी पूंजीवादी समाज तथा उसके वर्गों और वर्ग विरोधों के स्थान पर हम एक ऐसे समाज की स्थापना करेंगे जिसमें प्रत्येक का स्वतंत्र विकास सभी के स्वतंत्र विकास की आवश्यक शर्त होगा, यानी हर एक आदमी के विकास को यहाँ पर महत्व दिया जाएगा। राज्यहीन और वर्गहीन आदर्श समाज में धर्म, जाति, रंग तथा धन के आधार पर कोई विभेद या भेदभाव नहीं किया जाएगा और प्रत्येक को अधिकतम न्याय प्राप्त हो सकेगा। ऐसे समाज में प्रत्येक व्यक्ति को कुछ निश्चित समय के लिए आवश्यक रूप से परिश्रम करना होगा और उत्पादन सामाजिक आवश्यकताओं के अधीन होगा। प्रत्येक व्यक्ति को उसकी आवश्यकताओं और योग्यता के अनुरूप वस्तुएँ एवं पारिश्रमिक प्राप्त होगा और जो व्यक्ति काम करने योग्य नहीं होंगे उनके लिए सामाजिक सहायता और सामाजिक बीमे की व्यवस्था होगी। कार्ल मार्क्स ने जो वर्ग विहीन और राज्य विहीन समाज की कल्पना की है उसकी ये महत्वपूर्ण बातें हैं। अब देखते हैं कि राज्य और शासन संबंधी जो कार्ल मार्क्स की विचारधारा है उसकी किस आधार पर किस प्रकार आलोचना की गई है। पहली आलोचना क्या है कि राज्य एक वर्गीय संगठन नहीं है वरन एक नैतिक संगठन है। मार्क्स के अनुसार राज्य एक वर्गीय संगठन है, अभी हमने देखा है, जिसका प्रयोग पूंजीपति वर्ग श्रमिक वर्ग का शोषण करने के लिए करता है। किंतु मार्क्सवाद के आलोचकों के अनुसार राज्य एक वर्गीय संगठन न होकर एक नैतिक संगठन है जिसका उद्देश्य मानवीय व्यक्तित्व का विकास है। राज्य का आधार शक्ति नहीं वरन इच्छा है। यह संभव है कि कुछ राज्यों में विशेष वर्गों के हितों को ही प्रधान रूप से सुरक्षित रखा गया हो, किंतु सभी राज्य सदैव साधारण जनता के हितों की उपेक्षा करते हुए विशेष वर्गों के हितों का पोषण करते हैं, इस धारणा को स्वीकार नहीं किया जा सकता। तो पहली आलोचना यह है कि राज्य को वर्गीय संगठन जो माना है कार्ल मार्क्स ने वह सही नहीं है, अपितु राज्य एक नैतिक संगठन है जिसका उद्देश्य क्या है, मानवीय व्यक्तित्व का विकास करना, और राज्य का आधार शक्ति नहीं है, राज्य का आधार क्या है, इच्छा। सेबाइन के शब्दों में यह सिद्धांत कि राज्य केवल शोषण का एजेंट है, एक क्रांतिकारी अल्पमत का प्रचार मात्र है, एक यह ऐसा सिद्धांत नहीं है जिस पर कोई शासन अपना कार्य कर सकता है। अतः आलोचकों का विचार है कि राज्य को एक वर्गीय संगठन मानकर चलना एक दुर्भावनापूर्ण विचार है। ठीक है, समझ में आई आपको? दूसरी बात क्या है आलोचना में, वर्तमान राज्य सर्वहारा वर्ग का शत्रु न होकर मित्र है।
मार्क्स के अनुसार राज्य को सर्वहारा वर्ग का शत्रु बताया गया है, किंतु बाद का इतिहास इस धारणा की पुष्टि नहीं करता है। उनके मतानुसार पूंजीवादी देशों में पूंजीपति अपने प्रभाव का उपयोग करते हुए श्रमिक वर्ग और सामान्य जनता के हित में कानून नहीं बनने देते हैं, किंतु पिछले लगभग 50 वर्षों से विश्व के सभी राज्यों द्वारा कल्याणकारी राज्य का विचार स्वीकार कर लिया गया है और अमेरिका तथा पश्चिमी यूरोप के सभी देशों में श्रमिक के हित में अनेक कानूनों का निर्माण किया गया है। इन राज्यों में श्रमिकों के कार्य और अवकाश के घंटे निश्चित कर दिए गए हैं, उनके लिए न्यूनतम वेतन की व्यवस्था की गई है और बेकारी, बीमारी, बुढ़ापे की अवस्था में उनकी सहायता के लिए कई प्रकार की योजनाएँ बनाई गई है। तो हम ऐसा नहीं कह सकते कि जो वर, जो राज्य है वह सर्वहारा वर्ग का शत्रु है, अपितु वर्तमान स्थिति अगर हम देखें तो जो राज्य है वह सर्वहारा वर्ग का मित्र ही सिद्ध होता है। राज्य श्रमिकों के शोषण के साधन के रूप में नहीं, उनके उत्थान और कल्याण के प्रमुख उपकरण के रूप में वर्तमान में कार्य कर रहा है। तीसरी बात क्या है कि राज अस्थायी नहीं है, जैसा कि कार्ल मार्क्स ने माना है, राज एक स्थायी संस्था है। मार्क्सवाद में राज्य को एक अस्थायी संस्था मानकर निश्चित रूप से उसके विलीनीकरण या विलुप्त हो जाने की धारणा प्रतिपादित की गई है, किंतु वास्तव में राज्य मानवीय स्वभाव की मूल स्थायी प्रवृत्तियों पर आधारित होने के कारण एक शाश्वत संस्था है। शाश्वत संस्था क्यों है कि वह मानव स्वभाव की मूल स्थायी प्रवृत्तियों पर आधारित है और उसके विनाश की कोई संभावना नहीं है। साम्यवादियों ने सोवियत रूस में 1917 में सत्ता प्राप्त की और कुछ समय बाद उन्होंने तथाकथित बुर्जुआ वर्ग को भी समाप्त कर दिया, लेकिन इस साम्यवादी व्यवस्था में राज्य समाप्त होने के बजाय अधिकाधिक शक्तिशाली होता जा रहा है। यह एक सर्वमान्य सत्य है कि सत्ता में कुछ ऐसा आकर्षण होता है कि एक बार जो सत्ता प्राप्त कर लेता है तो उसका त्याग बड़ी मुश्किल से करता है, उसका त्याग करना बहुत कठिन हो जाता है। लास्की कहते हैं, शक्ति के विष का कुप्रभाव सर्वविदित है और यह मान लेना कठिन है कि साम्यवादी उसके प्रभाव से बचे रहेंगे। सोवियत रूस का उदाहरण तो यह बताता है कि श्रमिक वर्ग के अधिनायकत्व के बाद राज्य का विलीनीकरण होने के स्थान पर कुछ समय बाद श्रमिक वर्ग का अधिनायकवाद व्यक्तिगत अधिनायकवाद में परिणत हो जाता है और सर्वाधिकारवादी राज्य अस्तित्व में आता है। राज्य के विलीनीकरण की धारणा कपोल कल्पित। राज्य के विलीनीकरण की धारणा कपोल का चौथी आलोचना क्या है?
यद्यपि मार्क्स के द्वारा सेंट साइमन, फोरियर और प्रूधो जैसे विचारकों के सिद्धांत को काल्पनिक कहकर उसका उपहास किया गया है, किंतु स्वयं कार्ल मार्क्स की राज्यहीन और वर्गहीन धारणा, समाज की धारणा कर्म काल्पनिक और उपहास योग्य नहीं है। अर्थात जो कार्ल मार्क्स की राज्यहीन और वर्गविहीन समाज की धारणा है, वह भी कल्पनावादी समाजवादियों के समान उपहास के योग्य है। मार्क्स ने कहीं भी यह बताने का प्रयत्न नहीं किया है कि वर्गविहीन समाज किस प्रकार विकास क्रम का स्वाभाविक और आवश्यक परिणाम है। इसके अतिरिक्त चाहे कैसा ही वर्गविहीन समाज हो, उसे राज्य की शक्ति के बिना स्थिर नहीं रखा जा सकता है। मार्क्स का कल्पनावाद तो फोरियर, ओवन तथा अन्य कल्पनावादियों से भी अधिक दोषपूर्ण है, क्योंकि मार्क्स द्वारा निरूपित वर्गहीन समाज की स्थापना में न तो मानवीय प्रयत्नों का योग स्वीकार किया गया है और न ही न्याय तथा नैतिकता के आधार पर ही कोई अपील की गई है। तो यह कार्ल मार्क्स के राज्य और शासन संबंधी विचार हैं और उसकी आलोचनाएं हैं। आशा है आपको ये बात समझ में आई होंगी। राज्य और शासन संबंधी कार्ल मार्क्स की धारणा को समझे बिना कार्ल मार्क्स के राजनीतिक दर्शन को, कार्ल मार्क्स के अन्य राजनीतिक जो सिद्धांत हैं उनको समझना मुश्किल है। तो यह जानकारी हमारे लिए आवश्यक है और यह टॉपिक यहाँ समाप्त होता है। और इस व्याख्यान की PDF फाइल को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के माध्यम से आप डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद।